हेलो फ्रेंड्स नमस्ते कैसे हैं आप बॉन नाड़ा वाईज़ विजन के सभी दर्शकों को मेरा साध रविनंदर मैं रजनी भारती स्री प्रकाश विद्या निकेतन में लाइब्रेडियन के रूप में काड़े रध हूँ चलिए आज हम आपको कुछ किचिन टिप्स जो की रोज मर्रा की जिन्दिगे में बहुत काम आते हैं उसको बताने जा रहे हूँ ये तो एक तो हमारा समय तो बचाता ही है साथ में हमारी जो चीजे है वो और ज्यादा अच्छी बनके आते हैं और हमारा समय भी कम लगता है और मेहनत भी कम लगती है दो चलें तो आज की हमारी पहले टिप्स है बिंडी काटना बिंडी काटते समय अक्सर हमें बहुत साथे पारिशानियों होती है जैसे की बिंडी है तो वह बहुत चिप-चिपी सी जैसे हम कार रहे हैं तो ऐसे चिप-चिपी सी बनती है यह हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाती है इसको काटना तो इसको हम क्या कर सकते हैं कि भिंडी के एजिस में थोड़ा सा नीम्बू लेमन इसको रब करेंगे और उसके बाद देखिए यह बिल्कुल आसानी से कट जाएंगी और बिना कोई रैसे छोड़ें तो यह हमें बह अगर हम इसमें थोड़ा सा नीम्बू रब करें तो यह देखिए और अगर फिर भी न जाए इससे तो बुनते समय थोड़ा सा हाफ टी स्पून नीम्बू का रज उसमें डाल दीजिए और यह एकदम आराम से खिली-खिली से बनेंगी अब यहां दूसरा टिप्स है लहसुन चीलते समय हमें बहुत परशानी ठानी पड़ती है जैसे कि यह लहसुन के चिलके हैं इसको निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है और जब खास करके हमारे नाखून बढ़े ना हो तो और मुश्किल होती है तो इसका एक सीधा सा उपाय है कि आप जब भी लहसुन को छी लें तो थोड़े दिर पहले बस 10 मिनिट यहां पर मैंने थोड़े से लहसुन की कलियां पानी में भिगोई है दस से 15 मिनिट और इसको पानी में भिगोगे यो यो देखिए मेरे पास नाखून भी नहीं है साप देखिए कितनी आसानी से यह पूरा निकल जाएगा यह देखिए तो यह बहुत ही उपयोगी टिप्स है इसको आप जरूर यूज करें चलिए दोस्तों अब मैं तीसरे टिप की तरफ जाते हूँ तो हमारा तीसरा है दही सामाने दही तो दही तो वैसे हम लोग सब बहुत पसंद करते हैं और यह हमारे स्वास्ते के लिए भी बहुत अच्छा होता है कैलसियम से भरपूर, ब्यूटी के लिए भी बहुत अच्छा और इसे बच्चे बड़े सब पसंद करते हैं खाना और ये डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा होता है तो दही हम तो बैसे खाते ही हैं लेकिन आप अगर नौर्ट साइट की बात करें तो अमारे उदर एक सबजी जैसे की गट्टे की सबजी बहुत प्रसिद्ध है, बहुत फेमस है तो उसमें कर्ड का ही ग्रेवी के लिए हम इस्तेमाल करते हैं और भी बहुत सारे चीजों के लिए यहां पे भी इस्तेमाल किया जाता है जैसे आप बिडियानी में डालते हैं और चीजों में डालते हैं तो अगर आप गट्डे में डालें तुसमें क्या करें कर्ड कभी भी उसको पूरा ऐसे यह फेंट के डालें अगर सीधा आप डालेंगे तो क्या होगा कि दही हमारी फट जाएगी और वो ग्रेवी फिर अच्छा नहीं दिखेगा तो थोड़ा सा यूँ विस्कर से ये देखे ऐसे ऐसे करके थोड़ा हम फैंट लेंगे थोड़ा हम इसको फैंट लेंगे इसके बाद जब स्टोब में हम निसे डालना है तो थोड़ दिर के लिए बस कुछ सेकंड के लिए स्टोब का फ्लेम बंद कर दीजिए और उसके बाद करड डालिए नमक पहले मठ डालिए बाद में डालिए और तब तक उसको चलाते रहे जब तक की करड में एक वोःल ना और आपकी सब्जियां हमें सब बहुत बढ़िया बनेंगी और सब मजे से खाएंगे बच्चे भी बोलेंगे कि वाव क्या कलर है क्या टेक्च्चर है तो इस तरह से इस टिप को हम इस्तेमाल करेंगे हम चोथे टिप की ओर चलते हैं तो आलू के पराठे वाव I love it I think आपको भी बहुत पसंद होगा सबको पसंद है बच्चे बड़े आलू के पराठे सुनते ही मुमें पुड़ा पानी बढ़ जाता है तो हमारे घरों में हमेशा हम आलू के पराठे अग्सर वीकेंड में या फिर बनाते रहते हैं बाड़िस के मौसम में या जब भी तो आलू के पराठे चो बनाते हैं पर उसमें一次 अगर आप secret ingredients वो use करेंगे तो आपके पराठे इतने अच्छे बनेंगे कि आप यकीन माणो एक बड़ आप जरूर ट्राइ करना जब आप आलू का boil करके इसमें और मसाले mix करो उसके last में एक निम्बू कट करके उसके रस जो है वो डाल दीचे उसके बाद जो इतना बढ़िया वो टेस्ट आएगा पाएंगे इतना बढ़िया लगेगा वो हम चलते हैं पांचवे tips की ओर कई पार हम जब सबजियां बनाते हैं तो उसमें क्या होता है कि कभी तो वो जल जाती है या कभी थोड़ा नमक जादा हो जाता है तो हमने तो लग तो फ्रेंड्स टेंशन मत लीजिए घबडाये मत बिलकुल चिल जब चिल आप क्या करें यहां पर आप सब्जियों में जो बनी हुई ग्रेवी है उसमें बस ब्रेड के छोटे-छोटे टुकडे जो देखे यह ब्रेड है इसके कुछ टुकडे लेके हम ग्रेवी में डाल के थोड़े देर तक कुछ दो-चार मिनिट तक बॉइल कर लीजिए उसके बाद यह ब्रेड जो है क्या करता है कि सारे इसके स्मेल को बर्निक स्मेल और एक्स्ट्रा सॉल्ड जो होते हैं उसको अब्सॉब कर लेता है उसके बाद टुकडों को निकाल के साइड कर दें और कर सकते हैं कि आटे आटे तो हम गुदते हैं तो उसकी कुछ गोलियां ऐसे गोल गुल बना कर वो भी आप ग्रेवी में डाल सकते हैं और फिर उसको निकाल कर साइड कर दीजिए दोस्तों आज मैंने आपको पांस चिप्स के बाड़े में बताया होप यू लाइक इट आप आपको बहुत पसंद आया होगा आपको कृपिया आप अपने सुजाओ हमें जरूर बताएं अपने कमेंट्स लाइक शेयर जरूर करें आपको कैसा लगा और आप इसको अपने लाइप में रोजमरा की जरूरतों में इस्तेमाल भी करके देखें शायद मुझे लगता है कि में ये कारगर होगा आपके लिए इसी के साथ आपकी रजनी आपसे विदा लेती है धन्यवाद कर दो